नमस्कार दोस्तों आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है टेक डिरोड हिंदी में तो दोस्तों आज की ये वीडियो साइध आप सब के लिए बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने एंट्राइड को बिल्कुल अलग ही मोड कर सकते हैं प्योर कंप्यूटर लॉंचर के लुक में तो वीडियो सुरू करने से पहले में कहूंगा अगर जो आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक तो जरूर कर देना भाई और आपको इस वीडियो को अंतक देखते रहिए अगर जो आपने अभी तक हमारे चैनल क सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साइड में जो गंठी का बटन है उसे दबा दो भाई और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए तो आपको इस एप की जरूरत परेगी जिसके थुरू कि अपने अंड्राइड को पूरे कंप्यूटर के मोड में कर सकते हैं इस एप का नाम है कंप्यूटर लॉंचर और भाई यह और लॉंचर की तरह नहीं है यह विल्कुल डिफरेंट है जब आप इस लॉंचर पे किलिक करते हैं तो डारेक्ट आपका लॉंचर नहीं ओपन होता है यह आपको कहता है टू एक्सेस नेटवर्क डिवाइस यूनिट टू राइट यूर डेक्स्टोप नेम तो आपका जो भी माली जी आप इस कंप्यूटर लॉंचर को नाम देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं जैसे कि मैंने बस अपना विंडोज दे दिया नाम और उसके बाद यह आपको एक दो परमीशन लेगा वो अपना पर अब लुक जो है आपके एंट्राइड फोन का वो कंप्लीट विंडोज में बदल जाता है बिल्कुल कंप्यूटर लॉंचर में तो यह मुझे इसे आपका काफी इंट्रेस्टिंग फिचर लगा कि यहाँ पर पूरे फोल्डर का डिजाइन इंटरफेस लूक सिलेक्शन पेस्ट और यहाँ पर देखते हैं काफी सारे अच्छी तरीकिस आप जो कर पाएंगे जिससे अगर आप फोल्डर में मूव या फिर रिनेम बगेरा कर दें मल्टिपल टाइम तो यह आपके लिए काफी इंट्रेस्टिंग होगा और आपको मैं बता दूँ एक इसमें कमिय इसका वाल पेपर इसका जो अगर आप कम्पिलीट विंडोज में अपने फोन को देखना चाते हैं वह भी पोर्ट्रेट मोड में तो आपको विंडोज का वाल पेपर आपको अलग से डानलोड करके सेट करना पड़ेगा उसके बाद आपका डिवाइज जो है वो कम्पिली फोन में इंस्टॉल करते हैं तो वह 3-4 GB का हो जाता है अगर आपका इंटर्नल मालीजी 8 GB है या 16 GB का है तो इस ताम आपका डिवाइज जो हैंग करेगा बट यहां पी अगर आप इस एप का यूज करते हैं तो आपको कम्प्लीट विंडोज का भी फील आएगा और आपके इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक तो बनता है भाई लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को सेर कर देजेगा वाच्छेप पे ताकि और भी लोग जान पाए सारे डाउंडोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके साड में जो घंटी का बटन है उसे भी दबा दोगा थैंक्स पर वाचिंग भाई सेर जरूर करना